Hello friends, welcome back to my channel NITU'S COOKING HUB. आज मैं आप लोग के लिए फिर से लेके आ गई हूँ सूजी आलू से बनने वाले चटपटे मज़ेदार कुरकुरे नाश्ते की रेसिपी। अगर आपको मार्केट के समोसे पसंद है लेकिन उसमें मैदा होता है, इसके लिए आप अगर नहीं खा पाते हैं तो आप इस सूजी आलू के समोसे को एक बार ज़रूर ट्राई करें फ्रेंड्स, जिसे बनाना बहुत ही आसान है। तो आइए इसे बनाते हैं। नाश्ता बनाने के लिए यहाँ पे मैंने गैस स्टोव पे डाल दिया है एक कढ़ाई। कढ़ाई में मैं ऐड कर रही हूँ डेढ़ कप पानी। तो यहाँ पे मेज़रमेंट के लिए आप कोई भी कप या फिर कटोरी सेट कर ले, तो आप इस तरह का कटोरी भी सेट कर सकते हैं। साथ में मैंने इसमें ऐड कर दिया है आधी छोटी चम्मच नमक, एक छोटी चम्मच रिफाइंड ऑयल ऐड किया है। आप चाहें तो घी भी डाल सकते हैं। और अभी इन सब चीज़ों को मैंने मिक्स कर दिया था। पानी हल्का सा गर्म होने लगा है तो इस टाइम पे मैं ऐड कर रही हूँ एक कप सूजी। तो यहाँ पे आपको ये बारीक वाली सूजी लेनी है, अगर मोटी वाली सूजी है तो आप उसे मिक्सर जार में डाल के थोड़ा सा पीस ले। और यहाँ पे आपको इसे लगातार चलाते रहना है, गैस की फ्लेम को लो कर देना है। दो से तीन मिनट में आप देखेंगे कि ये सूजी डो फॉर्म में आ जाती है। तो यहाँ पे देखिए सूजी कितने अच्छे से सेट हो चुकी है। तो अभी मैंने इसे एक प्लेट में निकाल लिया है और इसे हम थोड़ा ठंडा होने देंगे। हल्का ये गर्म रहे तो ही हम इसे मसल के एक बार अच्छे से गूंथ लेंगे। तो सूजी को रख दिया है मैंने एक साइड पे। और यहाँ पे लिया है मैंने पांच छोटे साइज के उबले हुए आलू, जिसे मैं इस तरह से हाथों से तोड़ के ले रही हूँ, क्योंकि ये हम बना रहे हैं समोसे, तो समोसे में हल्की सी गुठलियाँ अच्छी लगती हैं। आप चाहें तो आलू को ग्रेट करके भी ले सकते हैं। और अभी हम कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैं आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर ऐड की हूँ, एक चौथाई चम्मच काली मिर्च पाउडर ऐड किया है, एक चौथाई चम्मच भुना हुआ जीरा ऐड किया है, एक छोटी चम्मच यहाँ पे मैं खड़ा धनिया ऐड कर रही हूँ। समोसे में खड़ा धनिया का टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है। साथ में आधी छोटी चम्मच चाट मसाला ऐड किया है, एक हरी मिर्च ऐड कर रही हूँ जिसे मैंने बारीक टुकड़ों में कट करके डाला है। अगर आपके घर में बच्चे हैं तो स्किप कर सकते हैं। साथ में यहाँ पे ऐड की हूँ एक छोटे साइज का प्याज, इसे भी बारीक टुकड़ों में कट करके डाले। थोड़ा सा हरा धनिया ऐड किया है, छोटे टुकड़ों में ही कटा हुआ, स्वाद अनुसार नमक ऐड कर दिया है। साथ में एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर ऐड कर दिया है और इन सब चीज़ों को हम हाथों से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करते टाइम अगर आपको लगे कि बड़ी सी गुठलियां हैं तो हाथों से उसे मैश कर ले। और यहाँ पे इसे मैंने मिक्स कर लिया है और ये हमारी स्टफिंग रेडी हो चुकी है। तो इस टाइम पे हम लोग बना लेते हैं स्लरी। तो उसके लिए मैंने एक बाउल में लिया है तीन बड़े चम्मच मैदा। आप चाहे तो गेहूं का आटा भी ले सकते हैं, अरारोट भी ले सकते हैं या फिर कॉर्नफ्लावर भी ले सकते हैं। और अभी इसमें मैं ऐड कर रही हूँ दो चुटकी भर नमक, साथ में आधी छोटी चम्मच ऐड कर दिया है चिली फ्लेक्स, एक छोटी चम्मच तिल ऐड किया है, आधी छोटी चम्मच कलौंजी ऐड कर दी है, आधी छोटी चम्मच अजवाइन ऐड किया है। अजवाइन आप चाहें तो डो में भी डाल सकते हैं या फिर इस टाइम पे डाल लें। थोड़ा सा हरा धनिया बारीक टुकड़ों में कटा हुआ ऐड कर दिया है और थोड़ा थोड़ा पानी डाल के हम इसे मिक्स कर लेंगे और इसका एक पतला सा घोल रेडी कर लेंगे।
बहुत ज़्यादा गाढ़ा या बहुत ज़्यादा पतला हमें नहीं बनाना है, हल्का सा हमारे समोसे पे कोटिंग हो जाए, बस इसे इतना ही गाढ़ा बनाना है। तो ये हमारा घोल रेडी हो चुका है, तो मैंने रख दिया है इसे एक साइड पे और डो भी हल्का ठंडा हो चुका है। तो हाथों से इस तरह से हम मसलते हुए इसे गूँथ लेंगे। अगर आपको लगता है कि ये हल्का सा नीचे चिपक रहा है तो आप एक छोटा चम्मच तेल डाल दें और फिर इसे अच्छे से गूँथ लें। देखेंगे आपकी ये एकदम स्मूथ चिकना हो गया है। तो यहाँ पे देखिए ये हमारा डो रेडी हो चुका है। तो इस डो से अभी मैंने थोड़ा सा हिस्सा हाथों में ले लिया है और इस तरह से घुमाते हुए इसे चिकना कर लिया है। रोटी बनाने के लिए जितनी बड़ी हम लोग लोई बनाते हैं बस उतना ही बड़ा मैंने इसे बनाया है और हल्का सा सूखा आटा लगा के इसे रख लिया है चकले पे। और इस तरह से हम इसे पूरी जितना बेलेंगे, लेकिन इसे हम थोड़ा लंबा कर लेंगे। तो ये देखिए मैंने इसे लंबा कर लिया है। इसे हमें थोड़ा मोटा रखना है, रोटी से दुगुना मोटा रखना है। और अभी हम इसे इस तरह से बीच से कट कर लेंगे दो भागों में। एक भाग को हमें हाथ में उठाना है और इस तरह से इसे फोल्ड करते हुए एक दूसरे पे चिपका लेना है। तो यहाँ पे ये आपको बहुत ही आसानी से चिपक जाते हैं, बिल्कुल भी पानी लगाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि सूजी पका हुआ है वो एकदम सॉफ्ट और मॉइस्ट है। तो यहाँ पे थोड़ा सा आलू मसाला मैंने इसके अंदर डाल दिया है जितना आ सकता है। और पीछे के साइड में हम एक फोल्ड मारेंगे इस तरह से। तो यहाँ पे भी पानी आप बिल्कुल भी ना लगाए फ्रेंड। और इस तरह से फोल्ड मारने के बाद आप ऊपर से दोनों हिस्सों को अच्छे से चिपका दें ताकि हमारा समोसा अच्छे से पैक हो जाए। तो यहाँ पे देखिए इस तरह से मैंने इसे पैक कर लिया है और आपको देख के बिल्कुल भी नहीं लग रहा होगा कि ये मैदे का समोसा नहीं है। तो ये तलने के बाद भी उतना ही कुरकुरा खस्ता ही बनता है। तो यहाँ पे देखिए इसी तरह से मैं आपको एक और बना के दिखाती हूँ। तो दूसरे हिस्से को मैंने उठा लिया है, हाथों पे इस तरह से दोनों भागों को पहले चिपका लिया है और ये एक कप रेडी हो चुका है। तो ऊपर से जितना आलू आ सकता था मैंने डाल दिया है, पीछे से हम एक फोल्ड मार देंगे और ऊपर से बस इस तरह से हम इसे चिपका लेंगे। और ये हमारा दूसरा समोसा भी रेडी हो चुका है और इसी तरह से मैंने सारे समोसे को रेडी कर लिया है। तो इस टाइम पे जो हमने स्लरी बना के रखा था उसे हम अच्छे से एक बार मिक्स कर लेंगे और इस समोसे को हम एक बार इस तरह से डिप कर लेंगे और चम्मच से उठाएंगे। एक्स्ट्रा जो स्लरी है उसे आप साइड करके गिरा दें बाउल में ही और सीधे इसे तेल में डालें। यहाँ पे मैंने तेल डाल दिया था गर्म होने के लिए। तेल को आपको अच्छे से गर्म करके डालना है, कम गर्म तेल में बिल्कुल भी आपको इस समोसे को नहीं तलना है। तो यहाँ पे एक एक करके जितना समोसा आ सकता था मैंने इसमें डाल दिया है। हल्का हल्का सा तेल मैं इस तरह से इस पे डाल रही हूँ ताकि स्लरी अच्छे से सेट हो जाए। तो अभी स्लरी ऊपर से सेट हो चुकी है, नीचे से समोसा हल्का सा ब्राउन हो चुका है तो मैंने इसे पलट दिया है। एक बार जब आप इसे पलट दे उसके बाद थोड़ी थोड़ी देर पे उलटते पलटते हुए अच्छे से फ्राई करें ताकि दोनों तरफ अच्छे से कलर आए और एकदम कुरकुरा चटपटा हमारा समोसा रेडी हो जाए। तो यहाँ पे देखिए ये हमारा समोसा रेडी हो चुका है। तो मैं इसे निकाल ले रही हूँ एक झाड़े में ताकि एक्स्ट्रा ऑयल जो हो वो निकल जाए।
और अभी मैं इसे डाल रही हूँ प्लेट में और आप इसकी आवाज़ को सुने कि ये कितना ज़्यादा कुरकुरा बना है, साथ में अंदर से बहुत ही चटपटा मज़ेदार भी है। जब आप इस नाश्ते को एक बार घर में बनाएंगे तो मार्केट के समोसे कचौरी खाना भूल जाएंगे। तो आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें फ्रेंड्स और मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। रेसिपी पसंद आए तो चैनल को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा अपने फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर भी कर लें। चैनल को बेल आइकन के साथ सब्सक्राइब भी कर ले फ्रेंड्स, ताकि मेरे आने वाले हर न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thanks for watching.